प्रॉब्लम में हमारे पजीव पॉइंट लाए इंसाइड, आउटसाइड और अन दे सिर्कल question है determine whether the point P-5, 6 एक point है जो कि हमने बताना है कि क्या ये lies outside यानि सिर्कल के बाहर लाए करता है on यानि सिर्कल के boundary के उपर और inside ये सिर्कल के inside में लाए करता है क्यों सिर्कल क्या है? x2 plus y2 minus 2x minus 2y minus 39 is equal to 0 ठीक है? अब एक तो तरीका ये है कि आप इस सिर्कल को इस सिर्कल का देखने कि इसका center क्या है और इसका origin, इसका जो है वो radius क्या है उसके हिसाब से हम सिर्कल को graph कर लें और फिर हम इस point को भी plot कर लें महां से अंदाजा हो जाएगा लेकिन हमने graph किये बगार बताना है, algebraically बताना है, ठीक है? तो उसमें किस तरह से बताया जा सकता है? अभी हम जैसे concept lecture में हमने बात की, कि अब अगर ये circle की equation है, अगर ये point P, x1 का square plus y1 का square minus 2x1 minus 2y1 minus 39 जो है, जब मैं इसको solve करूँ, तो एक इसके बराबरा है, जीरो की, अब x1 क्या है? ये point x1 है और ये point y1 है, चुक्छे circle के मिसाल के तोर पर, मैं यहाँ पर circle draw नहीं करना जा रहा है, मैं एक dummy से circle बनाता हूँ, ठीक है, first कर ले मेरे पास, और हम first कर लेते हैं, कि circle का जो center है, वो origin के उपर है, ठीक है, तो अगर ये circle है, मिसाल के दोर पर, अगर ये circle है, first कर ले, चले, मैं तोड़ा सब बेहतर बना लेता हूँ, अगर ये circle है, अगर ये circle है, तो point जो भी होगा, जो भी point होगा, वो circle के अगर उपर लाइ करता है, boundary के उपर मुझूद है, तो इसका मतलब है, वो circle की जो equation होगी, इसको satisfy करेगा, मतलब x1 और y1 को वहाँ से put करने से वो जवाब बराबर हैगा, पिर हमने ये भी बात की, कि अगर जवाब जो है, वो greater than आजाए, 0, greater than आजाए, 0, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, कि अगर य यानि x1 square, plus y1 square, minus 2x1, minus 2y1, minus 39, वो अगर आजाए, greater than 0, greater than 0 आजाए, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, फिर जो point होगा, वो क्या करेगा, आउट साइड में लाए करेगा, यनि इस circle के बाहर लाए करेगा, ठीक है, outside, वो क्या हो जाएगा, outside, ये हो जाएगा on, ये case था on the circle, on the circle, और जाहर है, थर्ड क्या case है, अगर x1, x1 square, plus y1 square, minus 2x1, sorry, 2x1 minus 2y1, minus 39, जो है, वो less than 0 आजाए, less than 0 आजाए, ठीक है, ये y है, sorry, ये 9 है, ठीक है, ये 9 है, अगर वो less than 0 आजाए, तो इसका मतलब है, वो inside में लाए करता है, inside में लाए करता है, अब हम मालूम कर लेते हैं, कि क्या, ये outside है, inside है, ये on the circle है, अब minus 5, 6 को put करें, ठीक है, तो चेक, आप x1 की जगा रखेंगे, minus 5 का square, उसके बाद, plus 6 का square, उसके बाद, minus 2 into minus 5, minus 2 into 6, minus 39, ठीक है, इसको हम देखते हैं, कि क्या, ये greater than 0 आता है, less than 0 आता है, ये क्या इसकी value होती है, इसको evaluate करना है, ठीक है, to evaluate at, चले, मैं या पर mention भी कर देता हूँ, to evaluate, चले, to evaluate, evaluate at, minus 5 और, 6 ये नहीं, minus 5 और 6 पर इसको evaluate करना था, इसको इनको, तो या दिया जी, 25 plus 36, 26, और plus 10, minus 12, minus 39, ठीक है, आप 25 plus 10, 35, 35 plus, ये बनता है, 71, ठीक है, 20, जो है, 20 आगा है, ठीक है, अब 20 जो है, वो क्या है, इस greater than 0 है, इसका मतलब है, ये जो point P है, जो given है, ये outside लाई करता है, ये क्या करता है, outside लाई करता है, तो लहाज़ा हमने देखे, अलाम से ये बात मलूम कर ली, कि point P जो है, वो circle के inside, outside, ये on the circle है, तो इसी तरह कोई भी point होगा, आप इसको इसी तरह से test कर सकते हैं, कि वो कहां पर लाई करता है,